Students, welcome to English online. आज हम इलेवेंथ क्लास की snapshots बुक के फर्स्ट चैप्टर, जिसका टाइटल है The Summer of the Beautiful White Horse, written by William Sherwin, इसको डिस्कस करेंगे। ये स्टोरी है दो लड़कों की। This story is about two poor Armenian boys. यह कहानी दो आर्मेनियन बॉयज़, दो आर्मेनियन लड़कों की है, who belong to a tribe, जो एक ऐसी जाति से संबंध रखते हैं, हुज हॉलमार्क्स आर ट्रस्ट, हॉलमार्क्स पहचान, जिसकी पहचान विश्वास है, एंड ऑनेस्टी और ईमानदारी है। Let us read the story. One day back there in the good old days, एक दिन मैं अपने पुराने अच्छे दिनों के बारे में सोच ही रहा था। When I was nine, जब मैं नौ वर्ष का था, and the world was full of every imaginable kind of magnificence, और वर्ल्ड मेरे लिए बहुत ही काल्पनिक था और बहुत ही शानदार था, वैभवपूर्ण था। And life was still a delightful, और जीवन बहुत ही खुशनुमा था, एंड मिस्टीरियस, और बहुत ही मिस्टीरियस था, रहस्यात्मक था, ड्रीम, और एक स्वप्न के समान था। My cousin Mourad, मेरा चचेरा भाई Mourad, who was considered crazy by everybody, जिसको कि प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा सनकी समझा जाता था, who knew him, जो भी उसे जानता था, एक्सेप्ट मी, मेरे सिवाय, came to my house at four in the morning, एक दिन सुबह चार बजे वह मेरे घर पर आया, and woke me up tapping on the window of my room, और मेरे रूम की विंडो पर टेपिंग करके उसने मुझे जगाया, अर्थात नोकिंग करके खटखटाकर मुझे जगाया। और अरम, ही सेट, उसने कहा अरम। I jumped out of bed, मैं अपने बिस्तर से एकदम बाहर निकल आया, and looked out of the window, और मैंने खिड़की से बाहर देखा। I couldn't believe what I saw, मैं विश्वास नहीं कर सका जो मैंने देखा। It was not morning yet, अभी सुबह भी नहीं हुई थी, बट it was summer, गर्मी थी, and with daybreak not many minutes around the corner of the world.
और अभी सुबह होने में बहुत मिनट बाकी थे। It was light enough for me, मेरे लिए इतना प्रकाश था to know I was not dreaming. लेकिन फिर भी मेरे लिए लाइट थी, प्रकाश थी, मुझे सब दिखाई दे रहा था और मैं सोच रहा था कि मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा था। My cousin Murad was sitting on a beautiful white horse. मेरा चचेरा भाई मुराद जो कि एक बहुत ही सुंदर सफ़ेद घोड़े पर बैठा हुआ था। I stuck my head out of the window. मैंने खिड़की से बाहर अपना सिर निकाला एंड रब्ड माई आईज और अपनी आँखों को थोड़ा मला। Yes he said to Armenian. हाँ, उसने अपनी आर्मेनियन भाषा में कहा। It is a horse, यह एक घोड़ा है। You are not dreaming, आप सपना नहीं देख रहे हैं। मेक it quick, जल्दी करो। If you want to ride, यदि तुम इसकी घुड़सवारी करना चाहते हो। I knew my cousin Murad, मैं अपने भाई कज़न, अपने चचेरे भाई मुराद को अच्छी तरह से जानता था। I enjoyed being alive more, जिसे कि अपने जिंदा होने पर बहुत ही खुशी थी। Than anybody else who had ever fallen into the world by mistake. प्रत्येक व्यक्ति उसे इसी तरह से जानता था और ये जो कि दुनिया में बाय मिस्टेक, एक ऐसी दुनिया में जो बहुत मिस्टेक से आ गया था, अर्थात वो बहुत ही खुशनुमा था। But this was more than even I could believe, लेकिन आज कुछ ज़्यादा ही हो गया था और मैं इस पर विश्वास नहीं कर सका। इन द फर्स्ट प्लेस, पहली बात तो ये थी, my earliest memories had been memories of horses. मेरी जो पहली यादगारें थी, मेमोरीज थी, वो केवल घोड़ों के बारे में थी। And my first longings had been longings to ride, और मेरी जो पहली इच्छा रहती थी वो हमेशा राइड करने की ही रहती थी, घुड़सवारी करने की ही रहती थी। This was the wonderful part, ये मेरे जीवन का एक बहुत ही खुशनुमा हिस्सा था। इन द सेकंड प्लेस, और दूसरी बात ये थी, we were poor, हम बहुत गरीब थे। This was the part that I wouldn't permit me to believe, यही बात थी कि मैं आ, अपने ऊपर विश्वास नहीं कर सका। What I सा, जो मैंने देखा था। We were poor, हम गरीब थे। We had no money, हमारे पास पैसा नहीं था। Our whole tribe was poverty stricken, हमारी पूरी जाति जो कि गरीबी से ग्रस्त थी। Every branch of the Groglanian family was living in the most amazing and comical poverty in the world. <clears throat> प्रत्येक ग्रोगलेनियन फैमिली की प्रत्येक परिवार, प्रत्येक शाखा was living in the most amazing, जो कि बहुत ही हैरान कर देने वाले ज़िंदगी जी रही थी and comical poverty in the world और दुनिया में बहुत ही हास्यास्पद गरीबी से गुजर रही थी। नो बॉडी could understand कोई भी आदमी इस बात को नहीं समझ सकता था where we ever got money enough to keep us कि हम ये अप, अपने लिए पैसा हमारे पास कहाँ से आता था with food in our bellies अपने बैलीज में अपने स्टमक में ये खाना डालने के लिए। Not even the old man of the family यहाँ तक कि परिवार के जो ओल्ड मैन थे वो भी इस बात को नहीं जानते थे। मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑफ़ ऑल ये बात सबसे महत्वपूर्ण थी दो यद्यपि we were famous for our honesty जबकि हम अपनी ऑनेस्टी के लिए बहुत फ़ेमस थे। We had been famous for our honesty हम अपनी ईमानदारी के लिए फ़ेमस थे for something like eleven centuries लगभग ग्यारह शताब्दियों से हम अपनी ऑनेस्टी के लिए फ़ेमस थे। Even when we had been the wealthiest family हम भी कभी या हमारा परिवार भी कभी एक बहुत ही संपन्न या धनी परिवार रह चुका था। In what we liked to think was the world जो कि हम भी इस वर्ल्ड में, यानी इस प्रकार का हमारा परिवार रहा था, जो कि कभी बहुत ही संपन्न था। We were proud first इसलिए हमें पहले तो अपने ऊपर गर्व था ऑनेस्ट नेक्स्ट ईमानदारी दूसरे नंबर पर थी। एंड आफ्टर that और इसके बाद we believed in right and wrong हम विश्वास करते थे क्या गलत है और क्या सही है। None of us would take advantage of anybody in the world कोई भी आदमी एक दूसरे का एडवांटेज फ़ायदा नहीं उठाना चाहता था। लेट अलोन स्टील चोरी करने की बात तो अलग रही। कॉन्सिक्वेंटली परिणाम स्वरूप even though I could see the horse मैं यद्यपि घोड़े को देख सकता था सो मैग्निफिशियंट जो कि बहुत ही शानदार था। Even though I could smell it यहाँ तक कि मैं उसकी स्मेल ले सकता था सो लवली इतना प्यारा था। Even though I could hear it breathing यहाँ तक कि मैं उसको ब्रीदिंग करते हुए भी सुन सकता था। सो एक्साइटिंग इतना एक्साइटिंग था। I could not believe the horse I could not believe the horse had anything to do with my cousin Mourad फिर भी मैं विश्वास नहीं कर सका अपने भाई मुराद को घोड़े के साथ देखकर और विद मी कि घोड़े से मेरा और with any of other members of our family यानी घोड़े, मेरे भाई मुराद से घोड़े का या मुझसे या मेरे परिवार के किसी सदस्य से कोई लेना देना नहीं था। स्लीप और अवेक asleep, सो रहा था या जाग रहा था, because I knew my cousin Mourad could not have bought the horse, क्योंकि मैं जानता था कि मेरा चचेरा भाई मुराद घोड़ा नहीं खरीद सकता था। And if he couldn't have bought, यदि उसने घोड़ा नहीं खरीदा, he must have stolen it, तो उसने इसे चुराया होगा। And I refuse to believe he had stolen it, लेकिन मैंने इस बात को भी रिफ्यूज़ कर दिया कि वह घोड़ा नहीं चुरा सकता था, वह चोरी नहीं कर सकता था। No member of the Garoghlanian family could be a thief, Garoghlanian family का कोई भी सदस्य चोर नहीं हो सकता था। I stared first at my cousin, मैं अपने कज़न को घूर कर देखता रहा, and then at the horse, और उस घोड़े को। There was a pious stillness, एक बहुत पवित्र सी चुप्पी थी, एंड ह्यूमर, और एक हास्य सा, एक मजाक सा था, इन ईच ऑफ देम, हमारे बीच में, which on the one hand delighted me and on the other frightened me. एक तरफ तो मैं बहुत खुश था और दूसरी तरफ मैं बहुत डरा हुआ था। Mourad, I said, where did you steal this horse? मैंने कहा, मुराद, ये घोड़ा तुमने कहाँ से चुराया? Leap out of the window, he said, उसने कहा, खिड़की से बाहर कूद कर आओ। If you want to ride, यदि तुम घुड़सवारी करना चाहते हो। It was true, ये बात सच थी। Then he had stolen the horse, अब ये बात सच हो गई थी कि उसने घोड़े को चुराया था। There was no question about it, इसके बारे में कोई भी प्रश्न नहीं बचा था। He had come to invite me to ride और नॉट, वह मुझे इनवाइट करने के लिए आया था कि मैं घुड़सवारी करना चाहता था या नहीं, एज I choose, जो भी मैं चुनूं। वेल, अच्छा, it seem to me stealing a horse for a ride, मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि उसने इस घोड़े को केवल घुड़सवारी के लिए चुराया था, not the same thing as stealing something else, यदि उसने इस पर्पज़ के लिए चुराया था तो ये चोरी नहीं थी, सच एज मनी, जैसे कि धन की चोरी होती है। फॉर ऑल, क्योंकि इस सबसे I knew में जान गया था, maybe it was not stealing at all, कि ये चोरी बिल्कुल नहीं हो सकती यदि उसने केवल इसको घुड़सवारी के लिए चुराया था। If you were crazy about horses, यदि घोड़ों के बारे में आपके अंदर पागलपन हो, the way my cousin Mourad, जो मेरे चचेरे भाई मुराद में था, एंड I वर, और जो मेरे अंदर था, it was not stealing, It was not stealing, तो ये चोरी नहीं थी। It would not become stealing until the offer to sell the horse, ये तब तक चोरी नहीं कही जा सकती थी अनटिल जब तक हम ऑफर ना कर दें उस घोड़े को बेचने के लिए। Which of course I knew we would never do, और विच ऑफ कोर्स जो कि I knew मैं जानता था, वी वुड नेवर do कि हम ऐसा कभी नहीं करते थे या ऐसा नहीं कर सकते थे। Let me put on some clothes I said, मैंने कहा मैं कुछ कपड़े पहन लूं, अर्थात मैंने बहुत जल्दी से कपड़े पहने। All right he said but hurry, उसने कहा ठीक है और जल्दी करो। I leaped into my clothes, मैं अपने कपड़ों को अर्थात मैंने बहुत जल्दी से पहना। I jumped down to the yard, मैं आंगन में कूदा, फ्रॉम द विंडो, विंडो से, and leaped up onto the horse behind my cousin Mourad, और कूद कर अपने चचेरे भाई मुराद के पीछे उस घोड़े पर बैठ गया। That year we lived at the edge of town, उस वर्ष हम उस टाउन के एक छोर पर रहते थे। ऑन वालनट एवेन्यू, जिसका नाम दिया गया है Walnut Avenue. Behind our house, हमारे घर के पीछे ये एरिया था। वाज द कंट्री, देहात का एरिया था। वाइन यार्ड्स, जिसमें जो अंगूर होते हैं, अंगूर के बेलों का एक बगीचा था। ऑर्चार्ड्स, कुछ दूसरे बगीचे थे। इरिगेशन डिचेज, और सिंचाई के नाले थे। एंड कंट्री रोड्स, और देहात की सड़क थी। In less than three minutes, तीन मिनट से भी पहले, we were on Olive Avenue, हम ऑलिव एवेन्यू पर आ पहुंचे थे। And then the horse began to trot, और तब उस घोड़े ने दौड़ना शुरू कर दिया। The air was new and lovely to breathe, हवा बहुत ही प्यारी थी और टू ब्रीथ सांस लेने के लिए एकदम प्यारी थी और न्यू थी। The feel of the horse running was wonderful, जो फील थी उस घोड़े के दौड़ने की वो बहुत ही सुंदर थी, वंडरफुल थी। My cousin Mourad, who was considered one of the craziest member of our family, मेरा चचेरा भाई मुराद, जिसे कि हमारे परिवार का सबसे सनकी माना जाता था, बिगिन टू सिंग, उसने गाना शुरू कर दिया। I mean, मेरा अर्थ है, ही बिगिन टू रोयर, उसने जोर जोर से चिल्लाना या दहाड़ना शुरू कर दिया। Every family has a crazy streak in it somewhere, प्रत्येक परिवार में कोई ना कोई सनकी प्रवृत्ति का जरूर होता है। एंड my cousin मुराद, और मेरा चचेरा भाई Mourad, was considered the natural descendant of the crazy, जिसको कि नेचुरल प्राकृतिक डिसेंडेंट होता है वंशज, जिसको कि प्राकृतिक वंशज माना जाता था of the crazy streak in our tribe, हमारी जाति की सन की प्रवृत्ति का एक वंशज माना जाता था, प्राकृतिक वंशज माना जाता था। Before him was our uncle Khosrow, उससे पहले हमारी जाति में, हमारी फैमिली में हमारे एक अंकल थे खुसरो, एन अनॉर्मस मैन, जो कि एक बहुत बड़ा आदमी था, विद ए पावरफुल हेड, उसका हेड बड़ा पावरफुल था, और ब्लैक हेयर, ब्लैक हेयर थे, एंड द लार्जेस्ट मोस्टेज, और उसकी जो मुछें थी बहुत लार्जेस्ट थी। In the San Joaquin Valley, जो कि जो, सैन जोक्विन वैली में रहता था। ये मैन सो फ्यूरियस, इतना फ्यूरियस था इन टेम्पर, और इतना क्रोध वाला आदमी था, सो इरिटेबल, इतना चिड़चिड़ा था, सो इम्पेशेंट, और उसके पास कोई भी धैर्य नहीं था, इम्पेशेंट था, that he stopped anyone from talking by roaring, कि वह किसी को भी बातचीत करते हुए देखता था तो रोयरिंग करके एकदम से जोर जोर से डांटते हुए उनको बंद कर देता था। और क्या कहता था, उसकी तकिया कलाम थे, ये शब्द थे, इट इज़ नो हार्म, इससे कोई नुकसान नहीं, pay no attention to it, इसकी तरफ ध्यान मत दो। दैट वाज ऑल, ये सब कुछ था। No matter what anybody happen to be talking about, कोई भी आदमी उसके सामने बात करने की हिम्मत नहीं करता था। Once it was his own son Arak running eight blocks to the barber shop, एक बार उसका अपना निजी बेटा अरक जो कि एट ब्लॉक से दौड़ता हुआ नाई की दुकान पर आया। Where his father was having his moustache, जहां कि उसके फादर अपनी मूछें ट्रिम्ड ठीक करा रहे थे। टू टेल हिम, उसे ये बताने के लिए आया, their house was on fire, कि उनके घर में आग लग गई। This man Khusro sat up in the chair, वो आदमी अपनी कुर्सी पर बैठा रहा, एंड रोएड, और एकदम से जोर से चिल्लाया, इट इज नो हार्म, इससे कोई नुकसान नहीं, pay no attention to it, इसकी तरफ ध्यान मत दो। द बार्बर सेड, नाई ने कहा, बट द बॉय सेज, लेकिन लड़का कह रहा है, your house is on fire, कि तुम्हारे घर में आग लग गई। सो खुसरो रोयड, इसलिए फिर दोबारा वो जोर से दहाड़ा, एनफ, काफ़ी हो गया है, बहुत हो गया है, इट इज नो हार्म, इससे कोई नुकसान नहीं है। आई से, मैं कहता हूँ। My cousin Morad was considered the natural descendant of this man, मेरा चचेरा भाई मोराद जो कि इसी आदमी का प्राकृतिक वंशज माना जाता था। Although Morad's father was Zorab, जबकि मोराद के पिता का नाम जोराब था।
Who was practical, जो बहुत ही प्रैक्टिकल था, एंड नथिंग एल्स, इसके अलावा कुछ नहीं। That is how, यही कारण है, it was in our tribe, यह हमारी जाति में था। A man could be the father of his son's flesh, एक आदमी जो could be the father of his son's flesh, जो अपने बेटे का फादर हो सकता है। But that did not mean, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है that he was also the father of his spirit, कि वह उसकी भावनाओं का, उसकी आदतों का भी फादर था। The distribution of the various kinds of spirit of our tribe, हमारी जाति की इस प्रकार की जो स्पिरिट थी, भावनाएँ थी, उनका कई प्रकार से वितरण किया गया था, डिस्ट्रीब्यूशन किया गया था। Had been from the beginning, जो कि शुरू से रही थी, कैप्रियस एंड वेगरेंट, बहुत ही कैप्रियस और बहुत ही vagrant. We rode and my cousin Mourad sang, हम घुड़सवारी कर रहे थे और मेरा चचेरा भाई, मेरा कज़न मोराद जो कि गा रहा था। फॉर ऑल एनीबडी न्यू, सबके लिए सभी उसको इस रूप में जानते थे। We were still in the old country, अब भी हम उस देहाती क्षेत्र में थे। Where at least according to, जहाँ according to same of our neighbours, जहाँ कि हमारे बहुत सारे पड़ोसी रहते थे, we belonged, जो कि हमसे संबंधित थे। We let the horse run as long as it felt like running, हमने घोड़े को दौड़ने दिया जितना कि वह दौड़ सकता था। At last my cousin Mourad said, अंत में मेरे चचेरे भाई मोराद ने कहा, गेट डाउन, नीचे उतरो। I want to ride alone, मैं अकेला घुड़सवारी करना चाहता हूँ। Will you let me ride alone, I asked, मैंने पूछा, क्या तुम मुझे भी अकेले घुड़सवारी करने दोगे? That is up to the horse, ये तो घोड़े के ऊपर डिपेंड है। My cousin said, मेरे कजन ने कहा, गेट डाउन, नीचे उतरो। The horse will let me ride, I said, मैंने कहा, घोड़े पर मुझे भी सवारी करने दोगे? We shall see, हम देखेंगे, he said, उसने कहा। Don't forget, भूलना मत, that I have a way with a horse, कि घोड़े को या घोड़े को चलाने के लिए घोड़े पर सवारी करने का मेरा अपना अलग ही तरीका है। वेल, अच्छा, I said, मैंने कहा। Any way you have with a horse, हो सकता है कि घोड़े का तुम्हारा अपना तरीका है। I have also, लेकिन मेरा भी तो अपना तरीका है। For the sake of your safety, तुम्हारी सुरक्षा के लिए, he said, उसने कहा। Let us hope so, आशा रखो। गेट डाउन, नीचे उतरो। ऑल राइट, ठीक है। I said, मैंने कहा, बट रिमेंबर, लेकिन याद रखना, you have got to let me try to ride alone, तुम्हें मुझे भी अकेले घुड़सवारी करने के लिए देना है। I got down, मैं नीचे उतरा। And my cousin Mourad kicked his heels, और मेरे कज़न मुराद ने अपनी हील से किक लगाई, इनटू द हॉर्स, घोड़े को, एंड शाउटेड, और वह चिल्लाया, वजीरे रन, वजीरे दौड़ो। The horse stood on its legs, hind legs, घोड़ा अपनी पिछली टांगों पर खड़ा हो गया। स्नॉर्टेड, उसने कुछ आवाज़ निकाली, and burst into a fury of speed, और वह बहुत ही तेजी से दौड़ पड़ा। That was the loveliest thing I had ever seen, ये बहुत ही लवलीएस्ट सीन था जो कि मैंने पहली बार देखा था। My cousin Mourad raced the horse across a field of dry grass, मेरा कज़न मुराद जो कि घोड़े को दौड़ाता हुआ गया, ए फील्ड, एक फील्ड में, ऑफ ड्राई ग्रास, जहाँ की ग्रास एकदम ड्राई थी, टू एन इरिगेशन डिच, और तब सिंचाई के जो भी नाले थे उनके ऊपर से, cross the ditch on the horse, घोड़े को उन सभी नालों से पार कर गया। And five minutes later return, और पाँच मिनट के बाद जब वो वापस आया, ड्रिपिंग वेट, तो वो बिल्कुल एकदम पसीने से गीला हो गया था। The sun was coming up, सूर्य अब निकलने वाला था। Now it is my turn to ride, I said, मैंने कहा अब घुड़सवारी की मेरी बारी थी। My cousin Mourad got off the horse, मेरा कज़न मुराद घोड़े से नीचे उतरा। राइड, ही सेड, उसने कहा घुड़सवारी करो। I leaped to the back of the horse, मैं उस घोड़े की पीठ पर बैठ गया। एंड फॉर ए मोमेंट, और एक क्षण के लिए, एक पल के लिए, knew the most awful fear imaginable, बहुत डरावना सा या बहुत डरावनी सी कल्पनाएँ मुझे एक डर के रूप में शुरू हो गई। The horse did not move, घोड़ा हिला तक नहीं। Kick into his muscles, my cousin Mourad said, मेरे कज़न मुराद ने कहा इसकी मसल्स पर किक लगाओ। What are you waiting for, तुम किसका इंतजार कर रहे हो। We have got to take him back, हमें इसे वापस देना है। Before everybody in the world is up and about, जब तक कि सुबह होने वाली है, जब तक कि प्रत्येक व्यक्ति, अ, उठे या जाग जाए, उससे पहले हमें इसे वापस देना है। I kicked into the muscles of the horse, मैंने उस घोड़े की मसल्स में किक लगाई। वंस अगेन it reared, एक बार दोबारा फिर वो पीछे हटा। एंड स्नॉर्टेड, और उसने कुछ आवाज़ निकाली। Then it began to run, तब उसने दौड़ना शुरू कर दिया। I did not know what to do, मैं कुछ जान नहीं पा रहा था क्या करूँ। Instead of running across the field, मैदान की तरफ दौड़ने के बजाय। टू the irrigation ditch, वह सिंचाई के उन नालों की तरफ। The horse ran down the road to the vineyard of of Dikran Halabian, और सिंचाई के नालों की तरफ से वह घोड़ा सड़क पर अंगूर की बेलों की तरफ डिकरन हलाबियन क्षेत्र की तरफ दौड़ा। Where it began to leap over vines, जहाँ की वह उन वाइन्स के ऊपर से कूद रहा था। The horse leaped over seven vines, घोड़े ने सात अंगूर की बेलों को कूद कर पार कर लिया था। बिफोर I fell, मेरे गिरने से पहले। Then it continued running, तब वह लगातार दौड़ता रहा। My cousin Morad came running down the road, मेरा कज़न मोराद दौड़ता हुआ सड़क पर आया। I am not worried about you, he shouted, वह चिल्लाया, मुझे तुम्हारी चिंता नहीं है। We have got to get that horse, हमें किसी भी कीमत पर वह घोड़ा पकड़ना है। You go this way, तुम इधर जाओ। And I shall go this way, और मैं इस रास्ते जाऊंगा। You come upon him, be kindly, तुम भी उसे पकड़ो। Be kindly, I shall be near, जब तुम उसे पकड़ लोगे मैं तुम्हारे पास ही हूँगा। I continued down the road, मैं लगातार सड़क पर दौड़ता रहा। And my cousin Morad went across the field, और मेरा कज़न मोराद जो कि फील्ड को पार करके टुवार्ड्स the irrigation ditch, उन सिंचाई के जो नाले थे उनकी तरफ चला गया। It took him half an hour to find the horse, घोड़े को ढूंढने में, पाने में हाफ एन आवर, आधा घंटा उसे लगा। एंड ब्रिंग हिम बैक, और उसे वापस ले आया। All right, he said, jump on, उसने कहा ठीक है, जंप ऑन, कूदो। The whole world is awake now, पूरी दुनिया अब जाग रही है। What will we do, I said, मैंने कहा हम अब क्या करेंगे। वेल, ही सेड, उसने कहा, we shall either take him back, हम इसे वापस ले जाएंगे, या तो हम इसे वापस ले जाएंगे, और hide him until tomorrow morning, या कल सुबह तक के लिए हम इसे कहीं हाइड कर देंगे, छिपा देंगे। He did not sound worried and I knew he would hide him. He did not sound worried, उसे अब कोई चिंता नहीं थी, यानी मेरे कज़न मुराद को ऐसा लग रहा था जैसे कोई भी डर नहीं था। मैं जानता था कि ही वुड हाइड हिम, वह उसे छिपाएगा, and not take him back, उसे वापस नहीं देगा, नॉट फॉर ए वाइल, वो ऐसा कुछ नहीं करेगा, एट एनी रेट, किसी भी कीमत पर।
Where will we hide him, I said. मैंने उससे कहा, हम इसे कहाँ छिपाएँगे? I know a place, he said. उसने कहा, मैं एक प्लेस जानता हूँ। How long ago did you steal this horse, I said. मैंने पूछा कि ये घोड़ा तुम्हें कितने समय पहले चुराया था। It suddenly dawned on me that he had been taking these early morning. मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने इसे आज सुबह ही घुड़सवारी के लिए चुराया था। फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए, and had come for me, और विशेष रूप से मेरे लिए चुराया था, दिस मॉर्निंग, इस सुबह, ओनली because he knew, क्योंकि वह जानता था, how much I long to ride, कि मुझे घुड़सवारी करने की बहुत अधिक लॉन्चिंग थी, बहुत अधिक इच्छा थी। Who said anything about stealing a horse, he said. उसने कहा, who said anything about stealing a horse, इस घोड़े को चुराने की या ये घोड़ा किसने चुराया था। एनी हाउ, I said, मैंने कहा, एनी हाउ, कुछ भी हो। How long ago did you begin riding every morning, कितने समय पहले से प्रत्येक सुबह तुम ये अपनी राइडिंग कर रहे थे। Not until this morning, he said. उसने कहा नहीं, अनटिल दिस मॉर्निंग, इस सुबह तक। Are you telling the truth, I said. मैंने कहा क्या तुम सच बोल रहे हो कि केवल आज सुबह ही तुमने राइडिंग की है, उससे पहले नहीं की? ऑफ कोर्स नॉट, वास्तव में नहीं, he said, उसने कहा। But if we are found out, लेकिन यदि तुम्हें ये बात पता लग गई है या तुमसे कोई पूछे, that is what you are to say, तुम्हें यही कहना है कि केवल आज सुबह। I don't want both of us to be liars, मैं नहीं चाहता कि हम दोनों झूठे बने। All you know is that we started riding this morning. आप तुमसे कोई भी कुछ पूछे तो तुम सिर्फ यही जानते हो कि आज सुबह ही तुमने घुड़सवारी शुरू की थी। ऑल राइट, I said, मैंने कहा ठीक है। He walked the horse quietly, he walked the horse quietly to the barn, barn कहते हैं खलियान को, ऑफ ए डेजर्टेड वाइन यार्ड, वीरान, डेजर्टेड वीरान, वाइन यार्ड अंगूरों का एक बगीचा, अंगूरों का एक बगीचा जो कि इस समय वीरान पड़ा था, एक खलियान थी। वह चुपचाप घोड़े को उसमें ले गया। विच एट वन टाइम, जो कि कभी had been the pride of a farmer, जो कि ये बगीचा कभी एक फार्मर का प्राइड था, गर्व था, और उस फार्मर का नाम था फैटी वेजान। देर वर सम ओएट्स, आज केवल उस बगीचे में थोड़ी सी ओएट्स, ओएट्स कहते हैं जई होती है, जई पड़ी थी, and dry, dry alfa, alfalfa in the barn, और उस खलियान में ये सूखा अल्फाल्फा पड़ा हुआ था। वी बिगेन वॉकिंग होम, हम दोनों घर की तरफ चल दिए। It was not easy, यह आसान नहीं था he said उसने कहा to get the horse to behave so nicely घोड़े से इतना अच्छा व्यवहार कराना यह आसान नहीं था। At first it wanted to run wild पहले तो ये दौड़ना ही नहीं चाहता था, अर्थात बहुत वाइल्ड था, जंगली था। But as I have told you लेकिन जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था I have a way with a horse इन घोड़ों से निपटना मुझे आता है। I can get it to want to do anything मैं इनके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। I want it to do अब ये वैसा ही करेगा जैसा मैं चाहता हूँ। हॉर्सेज अंडरस्टैंड्स मी घोड़े मुझे समझते हैं। How do you do it I said मैंने कहा, तुम ऐसा कैसे करते हो? I have an understanding with a horse he said मेरे कज़न मुराद ने कहा कि घोड़ों से मेरा समझौता है। Yes but what sort of an understanding I said मैंने पूछा कि किस प्रकार का समझौता है? A simple and honest one he said उसने कहा, एक सरल और ईमानदारी का आ, एक अंडरस्टैंडिंग है समझौता है। वेल I said मैंने कहा अच्छा। I said I wish I knew how to reach an understanding like that with a horse मैंने कहा मेरी इच्छा है कि मुझे भी या मैं भी ये जानूं कि किस प्रकार से इन घोड़ों से काम लेना आता है like that with a horse और जिस प्रकार से तुम लेते हो। You are still a small boy said उसने कहा कि तुम अभी एक छोटे लड़के हो। When you get to be thirteen जब तुम तेरह वर्ष के हो जाओगे you will know how to do it तो तुम्हें मालूम हो जाएगा कि ये सब कैसे करना है। I went home and ate a hearty breakfast मैं घर पर गया और मैंने अच्छा नाश्ता लिया। That afternoon उसी आफ्टरनून में my uncle Khosrow came to our house मेरा अंकल खुशरो जो कि मेरे घर पर आया for a coffee and cigarettes coffee और सिगरेट के लिए। He sat in the parlour वह बैठक में बैठ गया सिपिंग वह कॉफ़ी की घूंट भरने लगा एंड स्मोकिंग और स्मोकिंग करने लगा and remembering the old country और उस अपने ओल्ड कंट्री को याद करने लगा। Then another visitor arrived arrived तब एक दूसरा विजिटर आया। ए फार्मर एक किसान था नेम्ड जॉन बायरो जिसका नाम जॉन बायरो था। एन असीरियन जो असीरिया का रहने वाला था हु आउट ऑफ़ लोनलीनेस जिसने अपने एकांकीपन के कारण had learn to speak Armenian Armenian भाषा को बोलना सीख लिया था।
My mother brought the lonely visitor coffee, मेरी माता उसके लिए कॉफ़ी एंड तंबाकू लेकर आई। And he rolled a cigarette, उसने सिगरेट का एक रोल बनाया। And sipped and smoked, sip किया कॉफ़ी को, स्मोक किया सिगरेट को। एंड then at last, और तब अंत में, साई सैडली, बड़ी उदासी से सांस लेते हुए सैड, उसने कहा, माई वाइट हॉर्स, मेरा एक सफ़ेद घोड़ा, which was stolen last month, जो कि पिछले महीने स्टोल हो गया है, चुरा लिया गया है, is still gone, अब भी मिसिंग है। I can not understand, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। My uncle Khusro became very irritated, ये सुनकर मेरे चाचा खुसरो बहुत ही चिड़चिड़े हो गए। एंड शाउटेड, और चिल्लाने लगे, it is no harm, इससे कोई नुकसान नहीं है। What is the loss of a horse, एक घोड़े के खोने का भी कुछ लॉस होता है। Have not we all lost the homeland, तुम नहीं जानते क्या हम सबने अपनी जमीन जायदादें नहीं खोई हैं। What is this crying over a horse, एक घोड़े के लिए इतना चिल्ला रहे हो। That may be all right for you, a city dweller to say, that may be all right for you, तुम्हारे लिए सब कुछ सही हो सकता है। ए सिटी ड्वेलर, शहर में एक रहने वाले के लिए। To say, John Byro said, John Byro ने कहा, but what of my surrey, surrey कहते बग्गी को जो घोड़े की होती है, अब मेरी बग्गी का क्या होगा। What good is a surrey without a horse, एक घोड़े के बिना एक बग्गी क्या होती है। Pay no attention to it, इस तरफ कोई ध्यान मत दो। My uncle Khusro roared, मेरे अंकल खुसरो जोर से चिल्लाए। I walk ten miles to get here, John Byro said, John Byro ने कहा कि मैं दस मील चलकर यहाँ आया हूँ। You have legs, my uncle Khusro shouted, मेरे अंकल खुसरो फिर चिल्लाए, तुम्हारे पास टांगे हैं। My left legs pains me, मेरी लेफ्ट लेग में बहुत दर्द है। The farmer said, किसान ने कहा। Pay no attention to it, my uncle Khusro roared, मेरे अंकल फिर गुस्से में बोले कि इस तरफ कोई ध्यान मत दे। That horse cost my sixty dollars, उसने कहा, द फार्मर सेड, फार्मर ने कहा कि मेरे घोड़े की कीमत सिक्सटी डॉलर थी। I spit on money, my uncle Khusro said, मेरे अंकल खुसरो ने कहा मैं मनी, पैसे के ऊपर थूकता हूँ। ही गोट अप, वह खड़े हो गए, and stalked out of the house, अकड़ कर घर से बाहर निकल गए। स्लैमिंग द स्क्रीन डोर, सामने वाले दरवाजे को पटकते हुए एकदम से बाहर निकले। My mother explain, मेरी माता ने उसे समझाया, उस आदमी को बताया, he has a gentle heart, heart कि उनका दिल बड़ा ही जेंटल है। She said, उसने कहा, it is simply that he is homesick, ये सही है कि उन्हें घर की याद आती है। And such a large man, और एक बड़े आदमी हैं। The farmer went away, किसान चला गया। And I ran over to my cousin Morad's house, और मैं एकदम से दौड़कर अपने चचेरे भाई मुराद के पास गया। He was sitting under a peach tree, वह एक पिच के पेड़ के नीचे बैठा हुआ था। Trying to repair the hurt wing of a young robin, robin एक पक्षी का नाम है, उसके घायल पंख की रिपेयर कर रहा था। Which could not fly, जो उड़ नहीं सकता था। He was talking to the bird, वह उस पक्षी से बात कर रहा था। What is it, he said, उसने कहा क्या है। The farmer John Byro, I said, मैंने कहा जॉन बायरो नाम का किसान आया था। He visited our house, वह हमारे घर पर आया था। He wants his horse, वह अपना घोड़ा चाहता है। You have had it a month, तुमने इसे एक महीने से चुरा रखा है। I want you to promise not to take it back, मुझसे वादा करो तुम इसे वापस नहीं दोगे। Until I learn to ride, जब तक मैं घुड़सवारी करना नहीं सीख लूंगा। It will take you a year to learn to ride, my cousin Morad said, मेरे कजन मोराद ने कहा कि तुम्हें ये सीखने में एक वर्ष लगेगा। We could keep the horse a year, I said, हम घोड़ा एक साल तक नहीं रख सकते। My cousin Morad leaped to his feet, मेरे कजन मोराद ने लिप्ट टू his feet, वो उठा और चल दिया। What I he roared, वो जोर से चिल्लाया। Are you inviting a member of the Garoghlanian family to steal, क्या तुम गरोग्लेनियन फैमिली के एक सदस्य को चोरी करने के लिए कहते हो? The horse must go back to its true owner, ये घोड़ा उसके सही मालिक के पास वापस जाएगा। When I said, मैंने कहा कब? In six months at least, at the latest, he said, उसने कहा लगभग छह महीने में। He threw the bird into the air, उसने उस पक्षी को ऊपर उछ, हवा में उछाला। The bird tried hard, उस पक्षी ने उड़ने की कोशिश की। ऑलमोस्ट फेल टू इस, दो बार नीचे गिरा। बट एट लास्ट, लेकिन अंत में फ्लीव अवे, उड़ गया हाई ऊंचे ऊंचाई पर, एंड स्ट्रेट और सीधे। Early every morning for two weeks, पर दो सप्ताह तक लगातार प्रत्येक सुबह my cousin Morad and I, मेरा भाई मुराद और मैं दोनों टुक the horse, उस घोड़े को ले जाते थे, आउट ऑफ the बार्न, खलियान से बाहर निकालते थे, of the deserted wine yard, उस वीरान अंगूरों के बगीचे से, where we were hiding it, जहां हमने उसे छिपा रखा था, एंड रोड it, और उसे चलाते थे। एंड एवरी मॉर्निंग, और प्रत्येक सुबह, the horse वह घोड़ा when it was my turn to ride alone जब मेरी बारी आती थी अकेले घुड़सवारी करने की लिप्ट ओवर ग्रेप तो वह उस ग्रेप के ऊपर से, अंगूरों के ऊपर से कूदता था, ग्रेप वाइन्स के ऊपर से कूदता था एंड स्मॉल ट्री छोटे छोटे पेड़ों के ऊपर से कूदने लगता था एंड थ्री मी और मुझे नीचे पटक देता था एंड रन अवे और भाग जाता था। नेवरदलेस ठीक है I hoped in time to learn to ride मुझे पूरी उम्मीद थी, आशा थी कि मैं घुड़सवारी करना सीख लूँगा। The way my cousin Mourad rode जिस प्रकार से मेरा चचेरा भाई मुराद घुड़सवारी करता था। One morning on the way एक सुबह रास्ते में टू फैटीवेजान्स डिजर्टेड वाइन यार्ड जब हम उस अंगूरों के वीरान बगीचे से जो फैटीवेजान फार्मर का था उससे निकल रहे थे we ran into the farmer John Byro तो हमने जॉन बायरन फार्मर को देखा who was on his way to town जो कि रास्ते में था और नगर की ओर आ रहा था। Let me do the talking मुझे उससे बात करने दो। माई कज़न मोराद सेड मेरे कज़न मोराद ने कहा। I have a way with farmers मुझे इन किसानों से निपटना आता है। Good morning John Byro my cousin Mourad said to the farmer उसने कहा good morning John Byro the farmer studied the horse eagerly farmer ने अपने घोड़े को एकदम से पहचान लिया। Good morning son of my friends मेरे मित्रों के बेटे गुड मॉर्निंग ही सेड उसने कहा। What is the name of your horse तुम्हारे इस घोड़े का क्या नाम है? My heart my cousin Mourad said in Armenian अपनी आर्मीनियन भाषा में मेरे भाई मुराद ने कहा my heart a lovely name बहुत ही प्यारा नाम है जॉन बायरो सेड जॉन बायरो ने कहा फॉर ए लवली हॉर्स और प्यारे घोड़े के लिए। I could swear मैं कसम खाता हूँ इट इज़ द हॉर्स ये वही घोड़ा है that was stolen from me जो मुझसे चुरा लिया गया था मैनी वीक्स एगो कई सप्ताह पहले। May I look into his mouth क्या मैं इसके माउथ को देख सकता हूँ? ऑफ़ कोर्स मोराद सेड मोराद ने कहा, वास्तव में। The farmer looked into the mouth of the horse किसान ने उस घोड़े के मुँह में देखा। टूथ फॉर टूथ दांत और दांत पर दांत ही सेड उसने कहा I would swear it मैं कसम खाता हूँ इट इज़ माई हॉर्स ये मेरा घोड़ा है। If I didn't know your parents यदि मैं तुम्हारे माता पिता को नहीं जानता था the fame of your family और जो तुम्हारे परिवार की फेम है फॉर ऑनेस्टी ईमानदारी की is well known to me वो भी मैं अच्छी तरह से जानता हूँ। Yet the horse is the twin of my horse यह घोड़ा मेरे मेरे दूसरे घोड़े का जुड़वा है। A suspicious man would believe his eyes instead of his heart. एक शकी आदमी जो कि अपने दिल के बजाय अपनी आँखों पर विश्वास करेगा। Good day my young friends. Good day John Byro, my cousin Mourad said. मेरे कजन मोराद ने कहा, good day John Byro. Early the morning, early the following morning, अगली सुबह बहुत जल्दी, we took the horse to John Byro's vineyard. हम उस घोड़े को जॉन बायरो के वाइन यार्ड में ले गए। And put it in the barn, और हमने उसे खलियान में बाँध दिया। The dogs followed us around without making a sound. बिना शोर मचाए हुए कुछ कुत्तों ने हमारा पीछा किया। The dogs, I whispered to my cousin Mourad, मैंने धीरे से अपने कजन मोराद से कहा, I thought they would bark, मैं सोच रहा था कि वो भौंकेंगे। They would at somebody's else, he said, उसने कहा वो किसी, अ, व्यक्ति पर भौंकेंगे। I have a way with dogs, मुझे इन कुत्तों से निपटना आता है, मेरे चचेरे भाई मोराद ने कहा। My cousin Mourad put his arms around the horse, मेरे चचेरे भाई मोराद ने अपना, अपने हाथ उस घोड़े के ऊपर रख लिए। प्रेस्ड his nose, अपनी नाक को दबाया, इनटू द हॉर्सेस नोज, घोड़े की नाक में। पैटेड इट, उसको थपथपाया। And then we went away, और तब हम वहाँ से चले गए। दैट आफ्टरनून, उस आफ्टरनून के बाद, John Byro came to our house, John Byron हमारे घर पर आया, इन हिज सरी, अपनी बग्गी में, and showed my mother the horse, और मेरी माता को उसने वो घोड़ा दिखाया, that had been stolen and return, जो चुरा लिया गया था और उसके बाद वापस कर दिया गया था। I do not know what to think, मैं नहीं जानता और नहीं मैं कुछ सोच पा रहा था। He said, उसने कहा, the horse is stronger than ever, ये घोड़ा पहले से अब बहुत मजबूत हो गया है। बेटर टेम्पर्ड, इसका स्वभाव भी बहुत अच्छा हो गया है। I thank God, मैं गॉड से थैंक करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। My uncle Khusro who was in the parlour, मेरे अंकल खुसरो जो कि उस समय बैठक में बैठे हुए थे, बिकेम इरिटेटेड, वो चिड़चिड़े हो गए, एंड शाउटेड, और चिल्लाए, क्वाइट मैन क्वाइट, शांत हो जाओ आदमी, शांत हो जाओ। Your horse has been return, तुम्हारा घोड़ा वापस हो गया है। Pay no attention to it, अब इस तरफ कोई ध्यान मत दो। ये लेसन था तुम्हारा, and this lesson comes to an end, ये पूरा हो जाता है। Thank you very much.